हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं YouTheReal, मैं हूं आपका अपना निजी सलाहकार अमित राज शर्मा। आज की वीडियो में हम life insurance corporation of India के एक नए प्लान की जानकारी आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जिसका नाम है index plus. जैसा कि आपको नाम से ही यहाँ पे पता लग रहा है कि ये एक यूनिट लिंक्ड प्लान है और आपको पता है कि जो यूनिट लिंक्ड प्लान होते हैं वहां पे आपका प्रीमियम मार्केट में इन्वेस्ट होता है। इस प्लान के अंदर दो अलग-अलग फंड ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। पहला है फ्लेक्सी स्मार्ट ग्रोथ फंड, जो कि Nifty 50 को टारगेट कर रहा है। दूसरा है फ्लेक्सी ग्रोथ फंड, जो कि Nifty 100 को टारगेट कर रहा है। यानी कि आप दोनों में से कोई भी एक फंड चुनेंगे, आपका प्रीमियम इन फंड के माध्यम से मार्केट में इन्वेस्ट होगा और मैच्योरिटी पे आपको fund value as a maturity benefit मिल जाएगा। यानी कि जो रिस्क होगा यहाँ पे आपके प्रीमियम पे वो सिर्फ आपका ही होगा, राइट, क्योंकि मार्केट से कनेक्टेड प्लान है। बेनिफिट की बात आगे करेंगे, अभी हम बात करेंगे LIC के index plus plan के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। प्लान लेने के लिए जो आयु सीमा रखी गई है वो है 90 दिन के बच्चे से लेकर के 60 साल के व्यक्ति तक के लिए। लाइफ कवर के दो ऑप्शन है। एपी का मतलब है एनुअलाइज्ड प्रीमियम, कि सालाना प्रीमियम का 10 गुना या फिर सालाना प्रीमियम का 7 गुना तक लाइफ कवर आप ले सकते हैं। मिनिमम मैच्योरिटी एज का लिमिट है 18 साल, मैक्सिमम मैच्योरिटी एज का लिमिट है 75 साल अगर आप सालाना प्रीमियम का 10 गुना लाइफ कवर चुनते हैं तो। अगर आप सालाना प्रीमियम का 7 गुना लाइफ कवर चुनेंगे तो मैक्सिमम मैच्योरिटी एज का लिमिट 85 साल तक का हो सकता है, ठीक है जी। और एक चीज यहाँ पे आपको बिल्कुल ध्यान रखनी होगी, वो ये है, अगर आपकी आयु प्लान लेते वक्त 50 साल तक की है तो ही आप सालाना प्रीमियम का 10 गुना लाइफ कवर चुन पाएंगे। यानी कि अगर आपकी आयु 50 साल तक की हो गई है और आप ये प्लान ले रहे हैं तो सालाना प्रीमियम का 10 गुना तक लाइफ कवर ले पाएंगे, और 50 साल से ज्यादा की आयु है तो सालाना प्रीमियम का 7 गुना ही लाइफ कवर मिलेगा। बात आती है पॉलिसी टर्म की। अगर आपका सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम है तो 15 साल से लेके 25 साल तक का पॉलिसी टर्म है। अगर आपका सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार या उससे ज्यादा का है तो पॉलिसी टर्म 10 साल से लेके 25 साल तक का मिल जाएगा। Premium payment term regular pay है, यानी कि जितने साल का पॉलिसी टर्म उतने साल आप प्रीमियम पे करेंगे। मिनिमम प्रीमियम का जो लिमिट है वो है सालाना तीस हजार रुपए का। अगर मासिक किस्तों में प्रीमियम पे करेंगे तो ढाई हजार रुपए आपको पे करना होगा और ये ऑटो डेबिट होगा आपके बैंक अकाउंट से अगर मासिक किस्तों में प्रीमियम पे करेंगे तो। आइए अब जानते हैं LIC index plus plan के बेनिफिट्स के बारे में। अब ये एक यूनिट लिंक्ड प्लान है तो आपको पता ही है कि जब मैच्योरिटी आएगा तो आपको फंड वैल्यू मिल जाएगा। अब इस प्लान में अगर आप लगातार प्रीमियम पे करते हैं till the end of maturity तक, तो जितना भी मोर्टेलिटी चार्ज आपने पे किया है वो भी आपको फंड वैल्यू के साथ वापस मिल जाता है। बात आती है डेथ बेनिफिट की। अगर रिस्क चालू हो चुका है यानी कि कमेंस हो चुका है तो ऐसे में फंड वैल्यू का कंपैरिजन किया जाएगा, बेस सम अश्योर्ड में से पार्शियल विड्रॉल माइनस करना होगा, फिर उसका कंपैरिजन करना होगा टोटल पेड एनुअलाइज्ड प्रीमियम का 105% निकाल के उसमें से पिछले 2 साल में जो पार्शियल विड्रॉल किया गया होगा वही माइनस किया जाएगा, चाहे वो सम अश्योर्ड में से आप पार्शियल विड्रॉल घटाएं या टोटल पेड प्रीमियम का 105% निकाल के उसमें से पार्शियल विड्रॉल आप घटाएं, ठीक है। तीनों में से जो भी ज्यादा होगा वही होगा डेथ बेनिफिट नॉमिनी के लिए। ओके जी, कब? जब रिस्क चालू हो चुका है, यानी कि कंपनी ने आपका लाइफ कवर अप्रूव कर दिया है। क्योंकि जब आप माइनर के लिए प्लान लेंगे तो जो कमेंसमेंट ऑफ रिस्क है वो किस तरीके से स्क्रीन पे बताया जा रहा है कि अगर बीमा धारक की आयु यानी कि लाइफ अश्योर्ड की आयु आठ साल से कम है तो पॉलिसी के पहले दो साल कंप्लीट होने पे या फिर लाइफ अश्योर्ड की आयु आठ साल की होने पे, दोनों में से जो भी जल्दी हो जाएगा वहीं से लाइफ कवर चालू हो जाएगा, राइट? यानी कि रिस्क कमेंसमेंट हो जाएगा। ठीक है जी। तो अगर रिस्क कमेंसमेंट नहीं हुआ है, उससे पहले डेथ होती है, तो ऐसे में सीधा सीधा जो फंड वैल्यू होगा at the time of death वो पे कर दिया जाएगा नॉमिनी को। इस प्लान में आपको गारंटेड एडिशन का भी बेनिफिट मिल जाता है। किस तरीके से मिलता है आगे समझेंगे, और उसे समझने के लिए हम वीडियो को कर लेंगे फुल स्क्रीन पे। तो हमें यहाँ पे बताया जा रहा है कि हर पांचवें साल पे हमें गारंटेड एडिशन मिल जाता है। पहला मिलेगा end of the sixth year. अगर सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम है तो सालाना प्रीमियम का तीन प्रतिशत गारंटीड एडिशन मिलेगा। अगर हमारा प्रीमियम सालाना अड़तालीस हजार रुपए का है उससे ज्यादा है तो हमारे सालाना प्रीमियम का पांच प्रतिशत हमें गारंटीड एडिशन मिलेगा, जो यूनिट में ऐड कर दिया जाएगा, जिससे यूनिट फंड बढ़ जाएगा। दसवें साल के अंत में अगर हमारा सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम का है तो हमारे सालाना प्रीमियम का छह प्रतिशत हमें गारंटीड एडिशन मिलेगा, जो कि हमारे यूनिट फंड में ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है जी, एज ए एक्स्ट्रा यूनिट्स। अगर सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार या उससे ज्यादा का है तो सालाना प्रीमियम का दस प्रतिशत हमें गारंटीड एडिशन मिल जाता है। वहीं पंद्रहवें साल के अंत में अगर सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम का है तो सालाना प्रीमियम का बारह प्रतिशत हमें गारंटीड एडिशन मिल जाता है, जो कि हमारे यूनिट फंड में ऐड कर दिया जाता है एक्स्ट्रा यूनिट के तौर पे। अगर हमारा सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से ज्यादा का है या अड़तालीस हजार का है तो सालाना प्रीमियम का बीस प्रतिशत हमें गारंटीड एडिशन मिल जाता है। तो गारंटेड एडिशन की जानकारी इस तरीके से हमारी स्क्रीन के ऊपर लिखी गई है। अगर बीसवें साल का अंत हो जाएगा तो पंद्रह प्रतिशत अगर सालाना प्रीमियम का, अगर सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम है, अगर अड़तालीस हजार रुपए है या उससे ज्यादा है तो पच्चीस प्रतिशत मिल जाएगा सालाना प्रीमियम का गारंटीड एडिशन। और पच्चीसवें साल के अंत में अगर सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम का है तो अट्ठारह प्रतिशत सालाना प्रीमियम का, और अगर सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से ज्यादा का है या अड़तालीस हजार का है तो तीस प्रतिशत सालाना प्रीमियम का गारंटीड एडिशन मिल जाएगा। इस प्लान में एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट राइडर भी ऑफर किया जाता है, अगर आप ऑप्ट करना चाहें तो कर पाएंगे। बात आती है पार्शियल विड्रॉल की, तो आपको पता है कि यूनिट लिंक प्लान के अंदर पहले पांच साल जो होते हैं वो लॉकिंग पीरियड के होते हैं, चाहे माइनर हो चाहे एडल्ट, पहले पांच साल के बाद ही आप विड्रॉल कर पाते हैं। लेकिन अगर आप माइनर के लिए पॉलिसी लेंगे तो पहले पांच साल तो कंप्लीट करने ही होंगे, उसी के साथ में माइनर अडल्ट हो जाने चाहिए, यानी कि उनकी आयु अट्ठारह साल या उससे ज्यादा की जब हो जाएगी तभी आप पार्शियल विड्रॉल कर पाएंगे। और पार्शियल विड्रॉल करने के बाद में जो फंड बैलेंस है वो आपके सालाना प्रीमियम का चार गुना होना चाहिए अगर आपका सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए से कम है। अगर आपका सालाना प्रीमियम अड़तालीस हजार रुपए का है उससे ज्यादा है तो पार्शियल विड्रॉल के बाद में आपका फंड बैलेंस आपके सालाना प्रीमियम का तीन गुना रहना चाहिए। पॉलिसी के छठे साल से लेकर दसवें साल तक आप अपने जितना भी यूनिट आपको अलॉट हुआ उसका जो फंड वैल्यू होगा उसका बीस प्रतिशत तक आप पार्शियल विड्रॉल कर पाएंगे। पॉलिसी के ग्यारहवें साल से लेकर के पंद्रहवें साल तक जो मैक्सिमम लिमिट यहाँ पे पार्शियल विड्रॉल की दी गई है वो आपके सभी यूनिट का जो फंड वैल्यू होगा उसका 25% तक ही आप कर पाएंगे, या कहें कि जो आपकी यूनिट है उसका आप 25% कर पाएंगे। दोनों तरीके से 25% से ज्यादा नहीं होगा। अगर 16 साल से लेके 20वें साल के बीच में अगर आप पार्शियल विड्रॉल करते हैं तो यूनिट फंड का 30% तक ही पार्शियल विड्रॉल कर पाते हैं। बात आती है 21वें साल से लेकर के 25वें साल तक जो पार्शियल विड्रॉल आप कर पाएंगे वो आपके यूनिट फंड का 35% तक ही कर पाएंगे, इससे ज्यादा नहीं कर पाते हैं। ये लिमिट यहाँ पे हमें बताई गई है, ठीक है जी। अब बात आती है यहाँ पे LIC index plus plan के चार्जेस के डिटेल की। तो सबसे पहला चार्ज हमें लग जाता है प्रीमियम एलोकेशन चार्ज। जो प्रीमियम एलोकेशन चार्ज है ऑनलाइन के लिए अलग है, ऑफलाइन के लिए अलग है। अगर आप ऑफलाइन मोड में इस प्लान को लेते हैं तो पहले साल 8% आपके प्रीमियम का प्रीमियम एलोकेशन चार्ज लगेगा, ऑनलाइन लेंगे तो 3% आपके प्रीमियम का लग जाएगा प्रीमियम एलोकेशन चार्ज। दूसरे साल से लेके पांचवें साल तक ऑफलाइन लगेगा 5.5% प्रीमियम एलोकेशन चार्ज आपके प्रीमियम पे, और ऑनलाइन लगेगा 2% आपके प्रीमियम का प्रीमियम एलोकेशन चार्ज। पांचवें साल के बाद में जो प्रीमियम एलोकेशन चार्ज है, अगर आपने ऑफलाइन प्लान लिया है तो 4% आपके प्रीमियम का प्रीमियम एलोकेशन चार्ज लगेगा और ऑनलाइन लिया है तो 1.50%। बात आती है स्विचेस की, तो एक फंड से दूसरे फंड में आप यूनिट स्विच कर सकते हैं 4 बार बिल्कुल फ्री एक साल के अंदर। उसके बाद पर स्विच पे 100 रुपए का चार्ज आपको लग जाता है। अब जो नेक्स्ट चार्ज है यहाँ पे वो है fund management charge. Fund management जो चार्ज आपको लगता है वो आपके यूनिट फंड का या कहें कि आपके फंड वैल्यू का 1.35% सालाना लगता ही है। अब इसके जस्ट नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है डिसकंटिन्यू पॉलिसी फंड। पहले इसको समझते हैं। जब आप प्रीमियम पे करना बंद कर देते हैं तो उसको कहा जाता है डिसकंटिन्यू कर देना। और अगर आप पहले 4 साल के अंदर पॉलिसी को डिसकंटिन्यू करते हैं तो 1000 रुपए से लेके 6000 रुपए तक maximum to maximum policy discontinuous charge लग सकता है। और जब आप प्रीमियम को डिसकंटिन्यू करते हैं और पॉलिसी में बने रहते हैं तो आप सभी यूनिट जो होती हैं वो पॉलिसी डिसकंटिन्यू पॉलिसी फंड में ट्रांसफर कर दी जाती हैं, यानी कि डिसकंटिन्यू पॉलिसी फंड में, जिसमें 0.50% सालाना यूनिट फंड का आपको लगता है फंड मैनेजमेंट चार्ज। ठीक है जी। नेक्स्ट चार्ज है पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज। अब ये जो पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज है पहले 5 साल तो ये आपको लगता ही नहीं है। उसके बाद में जो पॉलिसी ब्रोशर या पॉलिसी डॉक्यूमेंट में जो मैक्सिमम लिमिट दी गई है वो हर महीने 500 रुपए की दी गई है, बेशक अभी इससे कम ही लगेगा। ठीक है, आप पढ़ के देखना, आपको ये चीज समझ आएगी। पार्शियल विड्रॉल 100 रुपए पर पार्शियल विड्रॉल चार्ज लगता है। फिर इसके बाद आता है आपका मोर्टेलिटी चार्ज, जो डिपेंड करता है आपकी आयु, पॉलिसी टर्म और सम अश्योर्ड और आपकी हेल्थ के ऊपर कि कितना आपको लागू होगा। ठीक है, अब पॉलिसी ब्रोशर में हमें सैंपल दिया गया है बेनिफिट्स का, या कहें कि बेनिफिट इलस्ट्रेशन दी गई है। आयु ले गई है 30 साल की, 25 साल का पॉलिसी टर्म, तो 25 साल का ही प्रीमियम पेमेंट टर्म है। हाफ ईयरली यहाँ पे प्रीमियम पे किया जा रहा है।
जो कि पचास हजार रुपए का है। और जो हमें यहाँ पे लाइफ कवर दिखाया जा रहा है वो दिखाया जा रहा है सालाना प्रीमियम का दस गुना, यानी कि एक लाख में दस का गुणा कर देते हैं तो बेसिक सम अश्योर्ड यहाँ पे दस लाख रुपए का हमें बताया जा रहा है। और मोड ऑफ परचेज दिखाया जा रहा है ऑफलाइन, और जो फंड यहाँ पे चुना गया है वो है फ्लेक्सी ग्रोथ फंड, यानी कि ये फंड टारगेट करेगा यहाँ पे Nifty 100 index को, ठीक है जी। अब क्योंकि ये पॉलिसी ब्रोशर का ये एग्जाम्पल है इस वजह से हम इसको कंसीडर कर रहे हैं, और Nifty 100 को ये टारगेट कर रहा है तो उसकी भी डिटेल आपको बताएंगे। तो प्लान हमें बताता है कि अगर 25 साल यहाँ पे पूरे हो जाते हैं और जो बेनिफिट का रेट है वो 4% की दर से अगर रहता है तो 25वें साल के अंत में जो फंड वैल्यू हो जाता है बढ़कर वो जाता है बत्तीस लाख इकसठ हजार तीन सौ पैंतालीस रुपए का। और अगर 8% की दर का यहाँ पे मोटा मोटा रेट ऑफ रिटर्न अगर रहता है तो हमें यहाँ पे बताया गया है कि पॉलिसी टर्म कंप्लीट होने पे छप्पन लाख अठहत्तर हजार पांच सौ तीन रुपए का यहाँ पे फंड वैल्यू हो सकता है, इंक्लूडिंग ऑल बेनिफिट्स, ठीक है जी। तो हमने आपको जैसा बताया था कि जो फ्लेक्सी ग्रोथ फंड है ये Nifty 100 index पे यहाँ पे टारगेट कर रहा है। और Nifty 100 index क्या कहता है, वो कहता है कि जब से ये ऑप्शंस अवेलेबल हुआ है, जो कि इसका लॉन्च डेट है 1 दिसंबर 2005, तब से लेके अब तक जो इसका रेट ऑफ रिटर्न रहा है ओवरऑल वो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, पंद्रह दशमलव कुछ और सत्रह दशमलव कुछ, ठीक है। अब आप इसके बारे में भी जानना चाहेंगे तो पीडीएफ मैं Telegram चैनल पे दे दूंगा, और आपको खुद डाउनलोड करके अगर पढ़ना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से आप लिंक के थ्रू इसको डाउनलोड कर सकते हैं, निफ्टी की वेबसाइट पे जाकर के, ठीक है, एनएससी की वेबसाइट पे जाकर के, ठीक है जी। तो इस समय ये अंदाजा मिल जाता है कि जो हमें पॉलिसी ब्रोशर में एग्जांपल दिया गया है उसके अनुसार हम रेट ऑफ रिटर्न अज्यूम कर सकते हैं या नहीं, तो कर सकते हैं बिल्कुल, राइट, जो ब्रोशर में हमें बताया गया है। अब ये जो दोनों ही फंड है ना, दोनों में जो प्रीमियम का एलोकेशन होगा वो ठीक एक ही तरीके से है, जैसे कि शून्य से लेके 20% तक जो इन्वेस्टमेंट होगा वो government सिक्योरिटीज या कॉर्पोरेट डेट बॉन्ड में अंदर जाएगा, राइट। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट होगा मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में, विंडो सेम ही रखी गई है शून्य से लेके 40%, राइट। और जो 40% से लेके 100% यानी कि जो मिनिमम 40% तो इक्विटी में जाएगा ही जाएगा। अब ये अपने आप आप भी प्लान लेते वक्त प्रपोजिशन यहाँ पे कह सकते हो कि भाई हमें मैक्सिमम रिटर्न चाहिए तो हमारा इक्विटी में ज्यादा पैसा डाला जाए तो वो इक्विटी में ही जाएगा, जहां पे हाई रिस्क रहेगा नहीं, वेरी हाई रिस्क रहेगा और रिटर्न भी उसी के अकॉर्डिंग होगा। तो एक बार प्लान लेने से पहले Nifty 50 index और Nifty 100 index का आप रिटर्न देख लीजिएगा, और आपके लिए जो सहायता मिल जाएगी वो पीडीएफ से मिल जाएगी, जो कि आपको Telegram चैनल पे मैं शेयर कर दूंगा। वीडियो का उद्देश्य था प्लान की डिटेल आपके साथ शेयर करना, वो कर दी गई है। बाकी और डिटेल आपको Telegram चैनल पे मिल जाएंगी पीडीएफ के तौर पे, तो वहां से आप ओवरऑल रेट ऑफ रिटर्न देख के आप डिसीजन ले सकते हैं कि आपको ये प्लान लेना है या नहीं। धन्यवाद आप सभी का, आपने धैर्यपूर्वक वीडियो को अंत तक देखा उसके लिए। अगर आपको कोई सुझाव है या फीडबैक तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, क्योंकि हमारे एक वीडियो।